नमस्कार, Total Health में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं संजीव उपाध्याय।
नमस्कार, स्वागत है आपका Total Health में। मैं हूं किरण भारद्वाज।
एक बहुत पुराना फिल्मी गाना था कि दाल रोटी खाओ प्रभु के गुण गाओ, लेकिन पिछले कुछ दशकों में हुआ कुछ यूं है कि हमारे खाने में, या यूं कहिए कि जो हमारे जो खाने की थाली है उसमें जो परिवर्तन आया है वो बड़ा कमाल का है। वो किस दिशा में जा रहा है ये बहुत से विशेषज्ञों के लिए चिंता की बात है। इस वक्त एक तरफ यह हाल है कि अगर आप बहुत दुबले हैं तो लोग ये कहते हैं कि आप खाना नहीं खाते, दूसरी तरफ अगर आप मोटे हैं तो वो ये भी पूछ लेते हैं कि आप कौन सी चक्की का आटा खाते हैं। यानी कुछ भी हो, बहुत से लोगों को ये लगता है कि शायद कहीं खाने में कुछ तो कमी है, या ज़्यादा खा रहे हैं या कम खा रहे हैं। एक तरफ स्कूलों में वो बच्चे हैं जो मोटापे का शिकार हो रहे हैं और दूसरी तरफ ऐसे भी बच्चे हैं जो कुपोषण का शिकार हैं। यानी एक बहुत बड़ा गैप है, एक बहुत बड़ी खाई है ये पाटने के लिए और समझने के लिए कि असल में जो हम खा रहे हैं क्या हमें सही पोषण भी मिल रहा है, सही पोषण है क्या, भोजन की ज़रूरत होती क्यों है और कौन सी तरह का भोजन किसको कब कब खाना चाहिए, और साथ ही साथ पानी को लेकर भी तो कुछ सवाल हैं। तो क्यों ना आज Total Health में इस महत्वपूर्ण विषय पर ही चर्चा करें।
क्योंकि खाने की जब भी बात आती है तो सभी को बहुत अच्छा लगता है कि उन्हें अपने मनपसंद का खाना मिल जाए, लेकिन जब हम खाना खाते हैं तब शायद ही किसी के मन में ये ख्याल आता है कि इसकी भूमिका स्वाद से बढ़कर कितनी महत्वपूर्ण हो सकती है। तो आइए समझते हैं कि खाना जिसे हम दिल से खाते हैं और सभी चाहते हैं कि अच्छा खाना मिले, लेकिन कितना ज़रूरी है हमारी सेहत के लिए।
स्वादिष्ट और जायकेदार खाना सभी को पसंद होता है। खाने को लेकर सबकी अपनी अपनी पसंद है और अगर अपना मनपसंद खाना मिल जाए तो फिर बात ही क्या। लेकिन आहार की भूमिका सिर्फ स्वाद तक ही सीमित नहीं है। हम क्या खाते हैं ये निर्धारित करता है कि हमारा स्वास्थ्य कैसा होगा। व्यक्ति द्वारा ग्रहण किए गए आहार का प्रभाव पड़ता है उसके शरीर पर। रोजमर्रा की किसी क्रिया को करने के लिए उपयोगी शारीरिक ऊर्जा से लेकर शारीरिक व मानसिक विकास, इन सभी के लिए पोषण जरूरी है, जो हमें मिलता है आहार से। भोजन चबाने के बाद भोजन की नली यानी एसोफेगस से होते हुए पेट में जाता है और पाचन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। यहाँ पर उसमें कुछ एंजाइम्स मिलते हैं और खाने में मौजूद पोषक तत्व शरीर में समा जाते हैं, जिससे शरीर को ऊर्जा मिलती है।
पोषण की आवश्यकता बचपन से लेकर हर उम्र में होती है। बेहतर शारीरिक और मानसिक विकास के लिए और स्वस्थ रहने के लिए सही आहार चुनना जरूरी है और साथ ही जरूरी है ये समझना कि सही पोषण के लिए क्या खाया जाए। Total health, D D news.
भोजन को लेकर इतनी बातें होती हैं, जब भी कुछ आयोजन हो तो क्या क्या तरह के व्यंजन पकेंगे बनेंगे, लेकिन उसमें पोषण कितना होगा ये पता नहीं। इसके अलावा खाने के वक्त को लेकर बड़ा मन में प्रश्न रहता है कि कब खाना खाया जाए, और फिर लंच और डिनर के बीच में जो स्नैकिंग होती है उसकी तो गिनती होती ही नहीं है। आज बहुत विस्तार से हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि सही पोषण क्या है, सही भोजन क्या है और वो कैसे खाएं।
और ख़ास तौर पर जब बच्चों की बात आती है तो पिज़्ज़ा, बर्गर, कोल्ड ड्रिंक से लेकर तमाम वैरायटी ऑफ फूड्स है जो सभी बच्चे खाना पसंद करते हैं, लेकिन उसमें न्यूट्रिशन वैल्यू कितनी है ये हम विशेषज्ञों से जानेंगे और साथ ही ये भी समझेंगे कि क्या स्वादिष्ट भोजन भी पौष्टिक हो सकता है। इस विषय पर विस्तार से बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में विशेषज्ञों का खास पैनल मौजूद है। हमारे साथ मौजूद हैं Doctor R K Marwaha, former senior consultant endocrinology and additional director in M A S, and presently he is working as the scientific advisor in International Life Science Institute. We have with us Doctor Neelam Mohan, Director Pediatric Gastroenterology, Medanta the Medicity, and Doctor Alka Mohan Chutani, Chief Dietitian and Head, Department of Dietetics, All India Institute of Medical Sciences. आप सभी का स्वागत है स्टूडियो में।
तो आइए, जो कि बात खाने की है तो बिना वक्त गंवाए शुरू करते हैं। डॉक्टर मारवा, सबसे पहले हम आप ही से ये समझने की कोशिश करें, जब भी हम खाना खाते हैं, भोजन करते हैं, हमें मालूम है कि हमें ऊर्जा चाहिए, तो ऊर्जा के लिए भोजन, लेकिन पोषण कितना ज़रूरी हो जाता है, क्या महत्व है, इंपॉर्टेंस क्या है न्यूट्रिशन की?
देखिए, बैलेंस्ड डाइट और एडिक्वेट न्यूट्रिशन ये बहुत ज़रूरी है सभी एज ग्रुप्स के लिए फॉर कंप्लीट ह्यूमन डेवलपमेंट। यदि आप पूर्ण तरह से अपना ठीक तरह से बैलेंस्ड डाइट नहीं लेंगे तो it affects your linear growth, it affects your cognition, mental development, and this finally leads to actually poor output of a person. So it is very important that we all have a balanced nutritive diet.
Ji doctor Neelam Mohan, बच्चों से शुरुआत करें। बच्चों के पोषण का जहां अगर बात की जाए न्यू बॉर्न्स की, तो कहा जाता है कि वहीं पर जो ब्रेस्ट फीडिंग अगर करवाई जाती है उनको, तो न्यूट्रिशनल वैल्यू वहां से शुरू होकर फिर दो साल, तीन साल या पाँच साल तक के बच्चों तक बात करें, न्यूट्रिशन की इंपॉर्टेंस वहां पर क्या होगी और कितना महत्वपूर्ण हो जाता है हर एक बात का ध्यान रखना।
अगर मुझे पूछें कि पूरी ज़िंदगी में सबसे इम्पोर्टेंट टाइम क्या है, तो अभी गवर्नमेंट ने ये जो न्यू निकाला है फर्स्ट थाउजेंड डेज, ये first thousand days of life is most important, जो आपके गर्भ से माँ के शुरू होते हैं और दो साल तक चले जाते हैं।
हम्म
तो जो इंसान की कंप्लीट डेवलपमेंट, जो हम बताते हैं कि ब्रेन की डेवलपमेंट, फिजिकल डेवलपमेंट, कॉग्निशन और साइकोसोशल बिहेवियर, ये चारों पे असर होता है। आप सोचते हैं कि एक अच्छी मतलब ज्ञान की आ, है होने के बावजूद एक बच्चा क्यों नहीं अच्छा कर रहा है, अगर उसका न्यूट्रिशन कम रहेगा तो उसके खातिर उसकी ग्रोथ स्टंट हो जाएगी, ग्रोथ स्टंट होगी, वो पढ़ाई में कमज़ोर होगा और उसके बाद बार बार बीमार होएगा, बार बार बीमार होएगा, स्कूल से छुट्टी, तो अल्टीमेटली वो पूरी फ्यूचर ऑफ इंडिया को नुकसान पहुंचेगा। और एक आश्चर्य की बात यह है कि अगर आप पहले थाउजेंड डेज में कमज़ोर हैं तो अभी रिसर्च ने ये बताया कि यही लोग आगे जाके मोटे बनते हैं।
जी, हम्म हम्म
तो that's an irony कि जो कमज़ोर हैं बचपन में, क्योंकि उनका शरीर सिर्फ जोड़ना सीखता है, सब कुछ जो भी मिला जोड़ लूँ मैं, तो उसके कारण वो मोटे होते हैं और फिर मोटे होने के कारण cardiovascular problem, diabetes problem, health problem and the whole future of India is gone.
हम्म जी, तो कुल मिलाकर सारा जो फ्यूचर है डॉक्टर अलका, यहाँ पर डिपेंड कर रहा है कि बचपन से किसी भी बच्चे को किस तरह का न्यूट्रिशन मिलेगा। आपसे हम ये समझना चाहेंगे डॉक्टर अलका कि जब भी बात आती है कि न्यूट्रिशन सभी के लिए ज़रूरी है, लेकिन जहाँ हम स्वाद की बात करते हैं तो कहीं पोषण पीछे छूट जाता है, क्योंकि जो टेस्ट है वहाँ पर हमारा फोकस चला जाता है। डिफरेंट एज ग्रुप्स, बच्चों की हमने बात की है, कौन से दूसरे एज ग्रुप्स होंगे जहाँ पर न्यूट्रिशन की इंपॉर्टेंस है, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है पोषण की तरफ से ध्यान कहीं हटता जाता है।
आपने सही कहा, जैसे डॉक्टर नीलम ने बोला फर्स्ट थाउजेंड डेज, उसके साथ साथ एडोलेसेंट में नेक्स्ट कम्स गर्ल चाइल्ड, इन पे क्योंकि सारा हिस्सा गर्ल चाइल्ड पे है, क्योंकि उसका अगर न्यूट्रिशन, उसका न्यूट्रिशनल स्टेटस अच्छा रहेगा तो वो आगे जब माँ बनेगी तो वो उसका पोषक तत्व, न्यूट्रिशनल स्टेटस बेटर होने करके वो बच्चा उसका स्वस्थ होगा, और वो अगर उसको अच्छी हैबिट्स होंगी डाइट की तो वो आगे अपने परिवार को अच्छी डाइट हैबिट्स दे सकती है।
हम्म हम्म
तो विमेन के लिए iron, calcium, adequate protein and adequate calories, ये सब चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है।
जी
जी, हमारे पास हमारे दर्शकों के, जाहिर सी बात है जिस तरह की हमने बात शुरू में ही कह दी है, ऐसे प्रश्न आने और ऐसी टिप्पणी आनी ज़रूरी थी। आशुतोष राज हैं, उन्होंने ये लिखा है कि एक दिन में कम से कम कितना पिज़्ज़ा खा सकते हैं। <laughs> चलिए यहीं से बात को समझते हैं। अगर हम डॉक्टर नीलम मोहन, अगर हम पूरे सिनेरियो को समझना चाहें, स्टेटस को समझना चाहें, क्या है न्यूट्रिशन को लेकर अभी हालात?
देखिए, ऐसे जब हम आइडियल न्यूट्रिशन कहते हैं तो एक बहुत अच्छी चीज़ होगी जिसको हम पिरामिड बोलते हैं। सबसे ज़्यादा जो आपका खाना होना चाहिए और सबसे कम क्या होना चाहिए। जो सबसे ज़्यादा है उसमें आएगा fruit, vegetable, whole grains. Whole grains मतलब ओट्स हो गई, वीट होल ग्रेन हो गई, इस तरीके। उसके बाद लेग्यूम्स, बीन्स एंड रोंगी, सोया, लेग्यूम्स। उसके बाद दूसरी चीज़ों की बात आती है। तो जो पिज़्ज़ा है उसमें वो वाइट मैदा जो है वो एक रिफाइंड फ्लावर है, तो that should be as less as possible because उसकी जो नुकसान है वो थोड़े से ज़्यादा हैं। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि आप ज़ीरो खाएं, लेकिन मैं ये कहूँगी कि हर एक चीज़ ज़िंदगी में मॉडरेशन करना सीखिए।
जी
ये नहीं कि आप रोज़ तीन टाइम पिज़्ज़ा खा रहे हैं, लेकिन हाँ, बच्चों को हम मना नहीं करते हैं, हफ्ते में दो बारी अगर वो पिज़्ज़ा खाना चाहें कोई हर्ज नहीं है। But at the same time वो बच्चे को ये समझना चाहिए कि मुझे four to five fruits per day और वेजिटेबल्स की सिटिंग करनी चाहिए। आइडियल रोल मॉडल होता है माँ बाप। मैं चार टाइम गलत खाऊं और बोलूं कि मेरा बच्चा सही, तो माँ बाप को बचपन से सिखाना चाहिए हर एक चीज़। जब दूध पिलाए तो बोले बेटा इसमें कैल्शियम है, अंडा खिलाए तो बोले बेटा विटामिन डी कैल्शियम आ रहा है, हरी सब्जी खिलाएं बेटा आयरन है। तो उस तरीके से आप ज्ञान बच्चे को सिखाते सिखाते चलेंगे तो फायदेमंद है।
जी, ये महत्वपूर्ण बात है कि बच्चे तो सीखने को तैयार हैं, क्या माँ बाप सिखाने को तैयार हैं? डॉक्टर मारवा, स्टेटस की अगर हम बात करें तो किस तरह का स्टेटस है हमारे देश में न्यूट्रिशन को लेकर?
सी, जो इंडियन डाइट्स हैं, ये देखा गया है कि वो बहुत कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स में रिच है और प्रोटीन की इंटेक बहुत कम है। उससे क्या हो जाता है कि यदि फैट से जो हमको एनर्जी मिलती है वो more than thirty two to thirty four percent of energy, total energy comes from fat, which is not good, and that is the reason कि हम लोगों में, इंडियंस में अंदर खासकर प्रिवलेंस ऑफ ओबेसिटी बहुत ज़्यादा है। ये देखा गया है कि स्कूल के बच्चों में यदि हम अपर सोशो इकोनॉमिक स्ट्रेटा के बच्चे को देखें और lower socio poor economic background से बच्चे देखें तो the prevalence of obesity in children, overweight and obesity is almost to the tune of fifteen to twenty percent as against one to two percent in low socio, which clearly indicates कि ये जो अपर सोशो इकोनॉमिक स्ट्रेटा के बच्चे हैं वो खाना तो ज़्यादा खा रहे हैं पर ठीक तरह का पोशाक नहीं ले रहे हैं, वो ज़्यादा फैट्स और कार्बोहाइड्रेट्स ले रहे हैं, लेस ऑफ प्रोटीन। ये इसकी जांच और तरह से भी दिखाई गई है कि जब डेक्सा स्टडीज़ की है body percentage of body fat में, Indian children and Indian adults के अंदर percentage of body fat
जी जी
hmm
is significantly higher than the westerners और ट्राइग्लिसराइड लेवल्स भी बहुत ज़्यादा है।
right. Hmm
All these things lead to hypertension, obesity, cardiac problems, diabetes, et cetera.
Doctor Marwaha, आप कितने सालों से इस कई तरह की आपने स्टडीज़ की हैं nutrition specific, over the years आपको क्या लगता है कि किस तरह का बदलाव आया है हमारे खान पान में? अगर सोसाइटी की बात करें, इकोनॉमी की बात करें, क्या वहाँ पर जो इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात होती है या पैसा ज़्यादा आ रहा है लोगों के पास, ये तमाम फैक्टर्स कहीं ना कहीं असर डाल रहे हैं कि खान पान बदल रहा है, न्यूट्रिशनल वैल्यू कम हो रही है?
देखिए, for the past two three decades, because of industrialization, urbanization and economic betterment, पैसा ज़्यादा आने लगा है। उसका उम्मीद ये करते थे कि उसका फ़ायदा होगा in terms of people taking good nutrition, balanced nutrition, but that has not happened.
hmm
जैसे मैंने पहले बताया कि हमारी कंजम्पशन जो है वो कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स की बहुत ज़्यादा हो गई है और प्रोटीन्स की अभी भी कम है।
जी।
सो, उसके कारण ओबेसिटी ज़्यादा हो गई है, उसके कारण डायबिटीज़ ज़्यादा हो गई है, पी सी ओ डी ज़्यादा हो गई है। So what has happened is that because of this industrialization, पहले ज़माने में हमारे पास इन्फेक्शंस के रेट ज़्यादा होते थे, लोग ज़्यादा इन्फेक्शन से मरते थे, डायरिया से मरते थे और अंडर न्यूट्रिशन से मरते थे। वो अंडर न्यूट्रिशन अभी भी परसिस्ट कर रहा है, पर हमारे सामने एक और नई समस्या सामने आ गई है, that is of non communicable diseases, which includes your obesity, diabetes, hypertension, cardiovascular diseases, P C O D, et cetera.
hmm ये तमाम बीमारियां हैं डॉक्टर अलका जिनकी तरफ हम बढ़ रहे हैं। ऐसे में यहाँ से शुरुआत करें चलिए कि जब डाइट की बात होती है तो न्यूट्रिएंट्स की हमने बात कही, न्यूट्रिएंट्स क्या क्या हैं, किनको हम मैक्रो न्यूट्रिएंट्स और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में इंक्लूड करते हैं और कहाँ से मिलेंगे किसी भी व्यक्ति को ये?
जैसे डॉक्टर मरवाहा ने बताया कि आजकल हमारा डबल बर्डन ऑफ प्रॉब्लम है, over nutrition as well as under nutrition. और हमने शुरू में ये कहा कि कोई भी हम जो खाना खाते हैं उसको आहार बोलते हैं, और इम्पोर्टेंस हमें देनी चाहिए एक संतुलित आहार को।
हम्म
संतुलित आहार का मतलब है कि हर प्रकार का मैक्रोन्यूट्रिएंट एंड माइक्रोन्यूट्रिएंट, बेशक उसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, खनिज, लवण, हर प्रकार के स्रोत वाले भोज्य पदार्थ हमारे भोजन में होने चाहिए और सही मात्रा में। It should be in right proportions and right quantity. And in addition to that, fiber content, water content should also be adequate. और इसके साथ साथ मैं ये बताना चाहूँगी कि हर आयु के, every age group has different requirements, whether children, whether adults, हर एक की रिक्वायरमेंट अलग है। तो हम एक बच्चे के साथ एक बड़े का कंपेयर नहीं कर सकते हैं।
हम्म
सो, जो खाना बच्चा खा रहा है या जब आप बचपन में जो खाना खा रहे थे आप वही अगर कंटिन्यू करेंगे तो वो ठीक नहीं है। आपको अपनी एज के मुताबिक, अपनी एक्टिविटी के मुताबिक आपकी रिक्वायरमेंट बदलती है। Because बचपन में आपकी ग्रोथ हो रही है, एक्टिविटी है, बड़े होते होते आप सेडेंट्री लाइफस्टाइल अगर हो गया है, और जैसे कहा कि अब चेंज आ गया है हमारा because of industrialization, urbanization, the kind of diet, because of globalization also, because of the kind of food जो हम सारे विश्व का हम लेते हैं।
हम्म। Right. हमें मिल रहा है और आसानी से मिल रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, पर हमें ये ख्याल रखना है कि हम अपना जो फूड है, जो हमारी अपनी आदतें थी, they were also very good and we should go back to our nature, increase more fibre.
हम्म।
Again मैं यही कहना चाहूँगी कि हमें बैलेंस ज़रूर रखना है diet along with physical activity, so that हम अपना वज़न ना बढ़ाएं, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
पूछना चाहूँगी।
दर्शकों के ईमेल्स आ रहे हैं डॉक्टर नीलम लगातार। एस घनश्याम सिंह है बिहार से, वही जानना चाहते हैं ये यूनिट क्या होगी, न्यूट्रिशन को समझने के लिए हम कैसे समझें, बड़ों के लिए, बच्चों के लिए, और कब खाना खाना चाहिए, पानी कितना पीना चाहिए। सुरेंद्र सिंह अमृतसर से हैं, वो ये जानना चाह रहे हैं कि क्या अल्कोहल भी पी जा सकती है और उसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान होते हैं वो भी। और एक और हमारे दर्शक हैं, वो ये जानना चाहते हैं कि ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर क्या ठीक होना चाहिए। अब आप बताइए क्या कहना चाह रही थी आप बीच में। जी
लास्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं because बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा उन्होंने।
अच्छा
मेरे हिसाब से सबसे जो आपने कहा है डायलॉग उस तरीके के लिए कि ब्रेकफास्ट आप राजा जैसे खाएं, और ये चीज़ बिल्कुल आप याद रखें, ब्रेकफास्ट राजा जैसे, लंच मिडिल मैन जैसे और डिनर एक पुअर आदमी जैसे। मतलब कि अगर बिगनिंग ऑफ the day जब आप सो के उठते हैं तो आपको एनर्जी चाहिए, उसमें आपको होल ग्रेन्स चाहिए, ओट्स हो गया, सीरियल्स हो गया, फ्रूट्स हो गया, लो फैट मिल्क हो गया, ये चीज़ एंड लो फैट चीज़, ये चीज़ आपको लेनी चाहिए। सुबह उठ के आप मैदा वैदा की चीज़ अवॉइड करें। एंड ब्रेकफास्ट अच्छा लेने से आपकी अलर्टनेस रहेगी, एनर्जी लेवल अच्छी रहेगी, परफॉर्मेंस अच्छी होगी। सिमिलरली चाहे आप स्कूल में परफॉर्म करें या क्या।
जी,
सेकंड, उन्होंने अल्कोहल का पूछा। अल्कोहल की मात्रा में एक जवाब नहीं है मेरे पास हाँ या ना जवाब देने में, एक बहुत गोल घुमा के आंसर दूंगी मैं जलेबी जैसा, कि वो एक ओवरऑल स्टेटस देखना होता है कि क्या वो इंसान मोटा है, क्या उसका लिवर कमज़ोर है, क्या पहले से ही फैटी लिवर है, तो वो सब चीज़ मद्देनज़र क्या उसको देख के बताई जाती है।
कंडीशंस क्या क्या हैं? अच्छा,
बट अप्रोक्सीमेटली कहा जाता है कि हर एक चीज़ एक लिमिट में होनी चाहिए। अगर आप वाइन लें या अल्कोहल लें तो आप अगर more than six to eight small pegs या three four pegs in a week लें तो it can not be bad. But वो चीज़ मैं एक जनरलाइज स्टेटमेंट नहीं दे सकती हूँ because एक इंडिविजुअल का हार्ट स्टेटस क्या है, लिवर स्टेटस क्या है, वो देख के बताऊंगी। एंड दूसरा फर्स्ट क्वेश्चन जो था आपका वो है कि किस तरीके से, तो उसमें मैं एक बहुत बढ़िया टिप ये देना चाहूँगी न्यूट्रिशन।
न्यूट्रिशन की यूनिट्स वगैरह। जी
उसमें मैं ये बोलना चाहूँगी कि पहले दो साल अपने बच्चे के दिमाग से आप हटा दें कि मुझे फैट कम देना है, क्योंकि मैंने आपको बताया first thousand days, first thousand days में मेरे को स्टंटिंग नहीं चाहिए। स्टंटिंग मतलब हाइट उसकी कम और वेट, तो मुझे उसको खुराक पूरा देना है। तो पहले दो साल आप ये चिंता मत करें। अधिकतर जो माएँ मेरे पास आती हैं, मैं एक अच्छे सेंटर में काम कर रही हूँ, पढ़ी लिखी माएँ आती हैं, अमीर घर की भी आती हैं, लेकिन उनके बच्चे फिर भी कमज़ोर और स्टंटेड हैं। ये नहीं कि उनके पास पैसा नहीं है, लेकिन उन्हें सही ज्ञान नहीं है कि क्या दूँ मैं।
तो यही यही ज्ञान हम आज आप लोगों से बटोर रहे हैं और कोशिश करेंगे कि और भी बहुत सी बातों पर आपसे हम जानें कि हमें खाना क्या है और क्या नहीं खाना है।
तो that is very important.
फिलहाल ताज मोहम्मद साहब हैं अजमेर से टेलीफोन लाइन पर। आपका बहुत स्वागत ताज मोहम्मद साहब, क्या पूछना चाहते हैं?
सर मैं देख रहा हूँ सर नूडल्स के अंदर सर किसी सब्जी का उपयोग कर सकते हैं क्या? और सर नूडल्स सर हमारे सर कितना ज़रूरी है खाना?
नूडल्स कितना ज़रूरी है खाना, नूडल्स में सब्जियां भी होती हैं। डॉक्टर अलका क्या कहना चाहेंगे आप इन्हें? नूडल्स इन्हें पसंद होंगे तभी ये।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी जी
सबसे पहले जैसे डॉक्टर नीलम ने भी बोला और जैसे मैंने भी कहा कि एक संतुलित आहार में आपको हर चीज़ें, जैसे हम अपने खाने में सात डिफरेंट फूड ग्रुप्स मानते हैं, सीरियल्स जैसे अनाज हो गया, पल्सेस, लेग्यूम्स हो गया, fruits, vegetables, milk, milk products, meat, fish, chicken, fats and oils. अब हर हम्म
डॉक्टर अलका माफ़ कीजिए रोक रहा हूँ, लेग्यूम्स हो सकता है बहुत से लोग ना समझ पाए, लेकिन आज
दालें दालें ये वाला ग्रुप रहता है।
Beans, सोया, दालें।
आज
इन सब का मिश्रण, इन्होंने पूछा सिर्फ नूडल्स का, अब ये तो रहा नूडल्स आता है सिर्फ सीरियल की कैटेगरी में और वो भी इसमें रेशा नहीं है क्योंकि ये अगर मैदे से बना हुआ है। अगर कोशिश करें आप पूरा अनाज, उसके साथ सब्जियां लें, साथ में दालें या बीन्स लें, तो वो ज़्यादा फायदा करेगा।
लेकिन नूडल्स में बहुत सी सब्जियां भी उसमें मिलाई जाती हैं।
डाल के तब ले सकते हैं, किसी चीज़ की मनाही नहीं है, बट एक संतुलित बैलेंस्ड वे में खाएं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी हाँ। अच्छा, लेकिन एक बात और आपसे हम यहाँ ये पूछना चाहेंगे, नूडल्स के अलावा बच्चों को लेकर जो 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 बात उठ गई थी, डॉक्टर नीलम ने भी कहा कि बच्चे सीखेंगे माँ बाप से ही, तो एक बात हम आपसे ये समझना चाहते हैं, नाश्ते को लेकर जो बात हुई थी कि नाश्ता बहुत ज़रूरी है, अलर्ट रहेंगे, ये सब है, लेकिन बच्चों ने स्कूल जाना होता है सुबह, बच्चे अमूमन शहरों में, कस्बों में, सभी जगह बहुत से बच्चे हैं जो देर से उठते हैं, नाश्ता करते नहीं, उनके लिए फिर क्या उपाय क्या है? जो आप बता रही हैं वो तो ऐसा लग रहा है कि मतलब कहीं जाए नहीं हम लोग, आराम से छुट्टी हो, जितना आपने बताया वो नाश्ता तैयार होने में कई घंटे लग जाएंगे।
नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ऐसे नहीं है। आ, हम भी बचपन में आ, नाश्ता करके ही जाते थे और आज भी, क्योंकि आ, आप ये देखिए कि अगर आ, माँ घर पे स्नैक्स बनाए, जैसे मिस्सी रोटी है उसको रोल करके दे दे, बीच में पनीर या कोई सब्जी दे दे, जिससे बच्चा हाथ में पकड़ के खा सकता है।
हम्म। जी
तो उसको उसको बैठने की नहीं ज़रूरत है, दूध साथ में ले ले, पर मिस ना करे। इम्पॉर्टेंस ये है कि ब्रेकफास्ट का आजकल बच्चे मिस करना शुरू कर दिया है। हमें भी जैसे बचपन में हमारे भी फादर,
स्कूल बस पकड़नी है, भागते भागते दूध का ग्लास लीजिए और भाग जाइए।
तो वही है <laughs> नहीं, तभी है कि दस मिनट ज़रूर ये इनकलकेट हैबिट करनी पड़ेगी पेरेंट्स को खुद पहले और बच्चों को भी, कि दस मिनट ज़रूर रखें कि उनको ब्रेकफास्ट ज़रूर करना है, और वो किसी भी तरह का जल्दी वाला नाश्ता लिया जा सकता है।
<laughs> जी जी।
जी और फिलहाल हमारे साथ गोपाल जी हैं जयपुर से फ़ोन लाइन पर। गोपाल जी, आपका स्वागत, सवाल पूछिए।
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार।
मैडम मैं ये पूछ रहा था, मेरी उम्र है पैंतीस
जी।
और आज के करीब चार साल पहले मेरा वजन था पचपन छप्पन किलो और आज पिचानवे किलो है।
जी।
ना तो मैं भग पाता हूँ मैडम, ना दौड़ पाता हूँ और खाना भी मैं साधारण खाता हूँ।
आपकी हाइट कितनी है गोपाल जी?
हाइट मैडम छह फुट तीन इंच के आसपास है।
जी, तो आ, आप वज़न कम कैसे करना है ये जानना चाह रहे हैं?
हाँ जी, मैं ये जानना चाहता हूँ कि मैं सादा खाना खाता हूँ फिर भी मेरा वेट बढ़ा जा रहा है और ना दौड़ा जाता है मेरे से, ना पैदल चला जाता है मैडम, ऐसी कंडीशन।
जी जी। डॉक्टर अलका ये जानना चाह रहे हैं कि नॉर्मल खाना खा रहे हैं लेकिन सडनली शायद इनका वेट बढ़ा है, तो इन्हें क्या करना चाहिए? पहला, क्या ये सिर्फ डाइट से ही संबंधित है या कुछ और भी हो सकता है?
सबसे पहले एक सिंपल फॉर्मूला मैं बताना चाहूँगी सभी दर्शकों को कि जो भी आपकी हाइट है उसको सेंटीमीटर में आप कन्वर्ट करिए। अगर आप पाँच तीन है तो एक सौ साठ सेंटीमीटर है, उसमें से सौ घटा दीजिए, अप्रॉक्सीमेटली साठ इतना आपका वज़न होना चाहिए।
हम्म।
अगर इनकी हाइट एक सौ अस्सी सेंटीमीटर है तो ये अठहत्तर टू अस्सी किलोग्राम्स इनका वज़न होना चाहिए।
छः फीट जी। हम्म
दूसरी बात आते हैं कि वज़न क्यों बढ़ जाता है। दो तीन चीज़ें हैं। एक तो है कि इनका खान पान ज़्यादा हो गया है, जो पहले खाते थे, जो इनकी ज़रूरत है, क्योंकि ये एक तरह का बैलेंस है कि जितनी हमारी ज़रूरत है अगर हम उससे ज़्यादा खाएंगे, जैसे एक बैंक में बैलेंस की तरह आप बढ़ाते चले जाएंगे तो वो डिपॉजिट होता चला जाएगा।
हम्म। जी।
दूसरा ये है कि आपकी फिज़िकल एक्टिविटी कम हो गई है। पहले क्या आप साइकिल चला के घूमते थे, अब आप सिर्फ कार या स्कूटर में चले जाते हैं।
हम्म।
बैठने का काम ज़्यादा है। पहले आप खेल कूद करते थे, अब आप खेल कूद नहीं करते हैं।
लेकिन सुनने में वजन जो हमें सुनाई दिया पचपन छप्पन किलो बताया पहले, और
इन्होंने पहले था पचपन छप्पन, इन्होंने कहा अब कितना बढ़ गया है वो
अब
अब
शायद बहुत
बढ़ गया, अब कह रहे हैं कि
कितना बढ़ा ये नहीं
ये
ये नहीं बताया।
बताया इन्होंने।
समझ नहीं आया बहुत।
अच्छा, तो इनको क्या करना क्या चाहिए? क्या कोई जांच करानी चाहिए?
जांच। तीसरा है कि इनको अपनी जांच करानी चाहिए थायराइड की, या अपना एक फिजिशियन के पास जाके पहले चेक कराएं कि अगर नहीं चल सकते हैं तो किस कारण।
जांच करानी जी। अच्छा
अगर सांस फूलता है तो पल्मोनोलॉजी के पास जाके चेक करवाएं कि
जी
हम्म हम्म
क्या प्रॉब्लम है।
जी
जी।
जनरली देखिए फिजिशियन के साथ साथ क्या हो रहा है आज के, जब आपने शुरू में एक माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट की बात, बहुत अक्लमंद बात पूछी थी। मैक्रो का मतलब है carbohydrate, protein, fats. Micro nutrient का मतलब है कि आपका आयोडीन क्या है, कैल्शियम क्या है, आयरन क्या है, विटामिन डी क्या है। तो जब एक इंसान बोलता है कि मुझे थकान हो रही है, मेरा ये बढ़ रहा है, तो हो सकता है जो आजकल सबसे ज़्यादा इस देश में दिख रहा है विटामिन डी की कमी।
हम्म
विटामिन डी की कमी होने के कारण भी उनको थकान होएगी और वो मुर्गी अंडा अंडा मुर्गी बनते जाएगा। That means थकान होएगी, एक्टिविटी कम करेंगे, एक्टिविटी कम होएगी, वेट बढ़ेगा।
hmm hmm वजन और बढ़ जाएगा।
तो इनको पहले थोड़ा सा बेसिक अपनी जांच ज़रूर करानी चाहिए, जैसे थायराइड टेस्ट हो गया, हार्ट का test, cholesterol test, vitamin D level, ये चेक कराएं और सप्लीमेंट्स लेना है अगर कुछ चीज़ की कमी है लें, एंड then decide करें कि थोड़ी एक्टिविटी को बढ़ाएं।
hmm hmm hmm
चाहे अगर ये कहते हैं कि मेरे से उठा नहीं जाता, हो सकता है कि इसी के कारण जैसे एक्टिविटी बढ़ेगी इनकी तभी होगा।
तो वजन बढ़ने का कारण क्या है ये समझना होगा। डॉक्टर मरवा, ये जो एक बात आई है, जैसे डॉक्टर नीलम ने भी कहा था कि वो माएँ जिनको ये तो मालूम है कि कितना देना है खाना, उनके पास अफोर्डेबिलिटी भी है, लेकिन क्या देना है। यहाँ पर जब भी अलग अलग लोगों के अलग अलग कॉन्सेप्ट हैं, किसी को लगता है ज़्यादा खाना खिलाया बच्चे को मतलब बच्चा स्वस्थ हो रहा है, या अगर मोटा है मतलब हेल्दी है। कुछ लोगों को लगता है कि अगर बच्चा पतला है तो अरे आपका बच्चा बहुत कमज़ोर है। तमाम ये बातें, इसके बीच में कोई भी व्यक्ति ये कैसे जाने कि बच्चे को सही पोषण मिल रहा है या नहीं, क्या कोई लक्षण आएंगे, माता पिता कैसे समझ सकते हैं?
देखिए, जो भी आइडियल बॉडी वेट या आइडियल हाइट के हिसाब से ही आइडियल बॉडी वेट होता है। तो पहले तो आपको मालूम होना चाहिए कि आप अंडर वेट हैं या ओवर वेट हैं, और फिर क्या न्यूट्रिशन ले रहे हैं।
हम्म हम्म
यदि असेसमेंट कराई जाए न्यूट्रिशनिस्ट से कि भाई वो ठीक पोषण ले रहे हैं कि नहीं ले रहे, उस पर पहले जांच होनी चाहिए।
हम्म
ज़्यादातर लोग अमीर बच्चे जो हैं पोषण खूब लेते हैं, पर वो ठीक पोषण नहीं, जैसे पहले बताया मैक्रोन्यूट्रिएंट्स तो चले जाते हैं, फैट्स और कार्बोहाइड्रेट चले जाते हैं, पर प्रोटीन की कमी रह जाती है। पर ज़्यादातर जो हिंदुस्तान में देखा गया है कि बच्चों में मैक्रो की जगह माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी है। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का मतलब है कि आपके विटामिन्स, आपके मिनरल्स या आपके ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स जो होते हैं, ये जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं ये आपके न्यूट्रिशन में बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। फॉर सिंपल एग्जांपल, यदि बच्चों में अर्ली एज में, जैसे बताया एक से तीन साल में, यदि विटामिन ए की कमी हो जाती है तो उससे ब्लाइंडनेस के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं और हमारे कंट्री में ये बहुत मेजर प्रॉब्लम है।
हम्म
विटामिन डी जो कि हमारे स्किन में बनता है धूप से, उसकी कमी के कारण जो कि more than ninety percent of बच्चों में विटामिन डी की कमी है, उनकी बोन्स कम हो जाती हैं, उनकी मसल वीक हो जाती हैं, उनकी ग्रोथ में इफेक्ट होता है।
जी। हम्म
सिमिलरली प्रेगनेंसी के अंदर यदि आपका फॉलिक एसिड कम हो जाता है या विटामिन ए कम हो जाता है तो न्यूरल डिफेक्ट्स हो जाते हैं। सो ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
हम्म
And these micronutrients are important not only for your mental faculty but also for your development of immune phenomena, जो कि आपके इन्फेक्शंस को फाइट करता है, मेंटल फैकल्टी को अलर्ट रखता है। तो यदि आपके अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी होगी तो ये सब चीज़ें इफ़ेक्ट होती हैं, individual tissues, individual organs affect होते हैं, जो कि आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं है।
जी, और लगभग यही सवाल पूछा था संजीव कुमार ने वाराणसी से, जो ये जानना चाह रहे थे डॉक्टर मारवा कि क्या जो न्यूट्रिएंट्स की जो कमी है वो बीमारी का कारण बन जाती है या अपने आप में बीमारी होती है। तो काफ़ी स्पष्ट तौर पर आपने समझा ही दिया। कुछ और बातें भी हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले अबुल बसर साहब हैं असम से। आपका बहुत स्वागत अबुल बसर जी, क्या जानना चाहते हैं आप?
हाँ नमस्कार सर।
नमस्कार
हाँ सर, मैं जानना चाहता हूँ, मेरा दो बच्चा है, ठीक है। तो दो बच्चे को सुबह क्या देना चाहिए खाने नाश्ते में?
जी।
दो बच्चे हैं।
दो बच्चे हैं,
दो बच्चे हैं।
उनको नाश्ते में क्या देना चाहिए?
हाँ सुबह जैसे मान लीजिए हम लोग नाश्ता करते हैं तो हम लोग के नाश्ते के साथ भी वो भी नाश्ता कर लेते हैं, लेकिन आप बोलते हैं कि नहीं अलग उसको देना चाहिए।
ठीक है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल सही बात है, हमारे मन में भी ऐसी ही कुछ बात आ रही थी, तो डॉक्टर अलका से पूछेंगे। दूसरी बात यह है, बच्चों की उम्र क्या है ज़रा ये भी बता दें।
एक है पाँच का पाँच है और एक है ढाई आसपास है।
एक एक पाँच और एक ढाई साल। डॉक्टर अलका, अब ये ये एक महत्वपूर्ण बात है।
हाँ।
बहुत से लोगों को लगता है कि घर में जो नाश्ता बनेगा बड़ों के लिए अलग बनेगा, बच्चों के लिए अलग अलग बनेगा, तो क्या ऐसा भी कहीं कुछ हो सकता है कि जो बने वो सभी खा सकते हो?
सभी खा सकते हैं। जो घर में बनता है वो उसके लिए, बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए। सिर्फ यही है कि अगर बच्चा ठोस आहार नहीं खा पाता, अगर छोटा है तो एक तरल पदार्थ उसको दिया जा सकता है। उसको चावल, दाल खिचड़ी के रूप में दी जा सकती है, उसी में ही सब्जी, हरे पत्ते वाली सब्जी मिला के दी जा सकती है। आ, नहीं तो रोटी बनी है तो रोटी को दाल में भिगो के अगर उसके दांत नहीं आए हैं तो तब उसको दिए जा सकते हैं। खाना वही है, उसको उसकी कंसिस्टेंसी बदल के आप बच्चे को दे सकते हैं।
जो जो नाश्ता घर में बन रहा है वो सब खाएं, वही खाएं।
जो खाना घर में सब खा सकते हैं।
एक और महत्वपूर्ण बात जो डॉक्टर मारवा ने एक बात कही थी और जो आप लोगों से बातचीत में बात आ रही है कि हम लोग अब ज़्यादा फैट, वसा ज़्यादा हमारे खाने में शामिल है, कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है। अब एक बात बताइए, प्रोटीन कम है। पूरा देश हमारा इतना विशाल देश है, तरह तरह का भोजन है, क्या हम किसी भी प्रदेश प्रांत में हैं, हम सभी लोग गड़बड़ खा रहे हैं या कहीं के लोग हैं जिनका नाश्ता बहुत अच्छा है, किसी का लंच बहुत अच्छा है, किसी का डिनर बहुत, तो सब जगह से कुछ अच्छा अच्छा लेकर आज एक अच्छी सी डाइट बना लें डॉक्टर अलका?
नहीं, ज़रूर। हमारा अगर हम अपने ही देश में हर प्रांत में बहुत ही अच्छे हमारे फूड्स हैं, फूड हैबिट्स रही हैं, तो हमें अपने अगर वापस जाएं, हम अपने अपने इलाके में या अपने अपने प्रांत में, तो हम सब जगह से अच्छा पिकअप कर सकते हैं।
जी
नॉर्थ से हम गेहूं, मक्की की रोटी, सरसों का साग है जो हाई फाइबर है, उसका प्रयोग किया जा सकता है। मेथी दाना का प्रयोग किया जा सकता है। फिश जो ओमेगा थ्री फैटी एसिड में हाई है उसका प्रयोग किया जा सकता है। तो हर प्रांत के बहुत ही अच्छे अच्छे भोज्य पदार्थ हैं। पर मेन इम्पॉर्टेंट है कि अब हमारा, जैसे मैंने पहले कहा था, because of packaged food, because of processed food, because of high fat, high salt, high sugar snacks, ये हमारा जो इंटेक है वो ज़्यादा हो गया है।
जी
इसलिए मैं फिर से दोबारा से यही एम्फसाइज करना चाहूँगी, home cooked food, home cooked snacks, healthy snacks, that should be the option.
तेल कम, नमक कम और चीनी कम, चीनी कम जी।
चीनी कम, बिल्कुल बिल्कुल।
जी। और फिलहाल देहरादून से शैलेंद्र जी हैं हमारे साथ फोन लाइन पर। शैलेंद्र जी, स्वागत आपका Total Health में, सवाल पूछिए।
मैम, मेरा एक क्वेश्चन ये है कि मेरी बेटी है तीन साल की
जी।
और my wife is also working, तो क्या प्रॉब्लम क्या प्रॉब्लम हो जाता है कि वो बेटी को छः बजे उठाना है, उसको स्कूल के लिए तैयार करना है, तो उस दौरान उसका जो ब्रेकफास्ट है वो हम उसको जब देने की कोशिश करते हैं तो वो लेती नहीं है, बिल्कुल भी नहीं, या लेती है तो बहुत क्वान्टिटी में बहुत कम लेती है, बिस्किट ले लेती है और हम थोड़ा कंफ्यूज रहते हैं।
okay. हम्म हम्म
फिर यदि आप कुछ उसको पराठा या रोटी या कुछ सब्जी कुछ देते हैं टिफिन में तो दो घंटे में ठंडी हो जाती है, वो जो वापस आता है तो टिफिन वैसा का वैसा ही फिर वापस आने लगता है।
जी।
तो हमें लगभग वो बारह एक बजे तक समझ लीजिए कि जब तक स्कूल की छुट्टी नहीं हो जाती वो तब तक कुछ नहीं खा पाती है।
हम्म हम्म
ये प्रॉब्लम रहती है कि उसको हम कैसे क्या फूड दे सकते हैं मॉर्निंग में एंड लंच पैक में, ताकि वो उसको ले सके, इंटेक कर सके और मतलब उसके लिए टेस्ट के लिए भी अच्छा हो और हेल्थ के लिए भी।
जी। राइट। डॉक्टर नीलम, समय कम है, क्या करें?
इस इसमें आपको देखो मॉर्निंग टाइम में दूध दे दें उनको और फ्रूट्स दे दें। सीरियल्स होते हैं, सीरियल में जैसे ओट का सीरियल बताया या स्टफ्ड पराठा बताया या सीरियल्स जो आते हैं, अगर आपको टाइम नहीं है तो रेडीमेड भी सीरियल। तो मॉर्निंग टाइम में कोशिश करें कि आप whole grain cereal, fruits and milk, इस पे अगर आप कंसंट्रेट करें तो सही रहेगा क्योंकि आप वर्किंग हैं।
जी। डॉक्टर मारवा, अब एक बात कि ये कहा जा रहा है कि न्यूट्रिशन मिल रहा है और अगर न्यूट्रिशन की कमी होगी तो बच्चों में तो कुछ लक्षण आ गए, लेकिन अगर उससे थोड़े बड़ी उम्र की बात करें, वहाँ पर क्या किसी का बी एम आई अगर ठीक है, यानी ये मान लिया जाए कि वो पूर्ण रूप से स्वस्थ है, या क्या पैरामीटर्स वहाँ पर होंगे ये जानने के लिए कि पोषण की कमी है या कुछ गड़बड़ है?
देखिए, for general public anthropometric parameters like height and weight are considered as an estimate of nutrition of a population.
हम्म हम्म
कि यदि आपकी हाइट अच्छी है एज पर your age और आपका वेट ठीक है तो इसका मतलब है कि जो पोशाक है जनरल पॉपुलेशन की ठीक है। पर जो हमने पिछली बार भी बताया आपको कि जो हमने स्टडी करी थी बच्चों के अंदर एक लाख छः हज़ार बच्चों में अक्रॉस the country जिनके हाइट एंड वेट्स लिए थे, because of the secular trends, because of industrialization, economic betterment, what has happened is children have become taller from those who are from upper socioeconomic background.
जी हम्म
But at the same time, their weights have also gone up. That means their B M I has also gone up. And as I mentioned that the obesity prevalence has also gone up in them. और ये एक बड़ी क्लियरली दिखाया गया है कि ये न्यूट्रिशन का इफेक्ट है, because low socio में ये सब चीज़ें नहीं देखी गई।
हम्म
उनकी हाइट्स बहुत कम थी, उनके में प्रिवलेंस ऑफ ओवरवेट ओबेसिटी कम था। तो जब भी ओवरवेट ओबेसिटी होता है उसके अंदर हमने बताया कि आपको प्रोटीन की मात्रा वो ज़्यादातर कम लेते हैं, उनके अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी होती है।
हम्म
और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का जैसे मैंने आपको बताया कि ये आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। These are called essential nutrients because they are essential for your body and they are not made in the body, so you have to actually take them from outside, except for vitamin D which is formed in your skin because of this.
hmm ठीक है। Doctor Marwaha, हमने कुछ पतले लोग भी देखे जिनका वैसे वज़न कम है लेकिन फैट कंटेंट की जो बात कर रहे हैं वो ज़्यादा है। तो क्या अगर किसी का वज़न ज़्यादा है लेकिन जो बोन मास है वो ज़्यादा है और उसकी वजह से वज़न ज़्यादा है, ये भी कुछ रहेगा पैमाना?
हाँ, देखिए, पहली बात तो हम जो डिफाइन करते हैं ओबेसिटी हम बी एम आई से करते हैं, पर वो ठीक तरह से हमको कई बार गलत इन्फॉर्मेशन देता है, because आपका वेट जो है वो ज़्यादा आपके मसल मास से भी हो सकता है। यदि आपकी बोन्स हैवी हैं तो भी आपका वेट ज़्यादा होगा, यदि मसल्स अच्छी हैं तो भी वेट ज़्यादा होगा, तो उसमें बी एम आई भी ज़्यादा होगा।
राइट।
तो बी एम आई ज़्यादा होने का मतलब ये नहीं है कि आप ओबीस हैं, that could be because of healthy bones,
hmm
ji
strong bones and strong muscles. But यदि आप उनका डेक्सा स्कैन करें तो यदि उसमें दिख जाए आपको कि परसेंटेज बॉडी फैट ज़्यादा है तो वो ख़राब बात है। उसके अंदर आपको पूरे डिटेल मिल जाते हैं कि आपकी लीन मास कितना है, that means muscle mass कितना है, फैट मास कितना है और वाटर स्ट्रेंथ कितनी है।
हम्म
तो ये यदि आपको इवेलुएट कर लिया जाए तो हमें करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिल सकती है।
जी जी तो आज बहुत सी बातें हम समझ रहे हैं भोजन को लेकर और पोषण को लेकर, क्योंकि बात घूम फिर कर यही है कि जो भोजन हम खा रहे हैं वो सही है कि नहीं, हमें पोषण पूरा मिल रहा है कि नहीं, पोषण कैसे मिलेगा, कैसे प्राप्त करेंगे उसे, ये सब जानेंगे विशेषज्ञों से एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत। पोषण ज़रूरी है और क्यों ज़रूरी है, इस पर हो रही है चर्चा। विशेषज्ञों से चर्चा आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर नीलम मोहन, हम आपसे ही समझने की कोशिश करें। अभी तक हमने जो बात की वो ये कि हम भोजन से बहुत से पोषक तत्व जो मिलने चाहिए, हमारे खान पान में कुछ गड़बड़ियां हैं, कुछ हम गलतियां कर रहे हैं जिसकी वजह से वो कमी रह जाती है। और बार बार जो बात आ रही है वो ये कि हम लोग मोटे भी हो रहे हैं, वज़न बढ़ रहा है बहुत से लोगों का लापरवाही से। धीरज हैं हमारे एक दर्शक, उन्होंने ये जानना चाहा, जो ज़रूर चर्चा में शामिल होनी चाहिए बात। तो उन्होंने कहा कि अब तक जो बात होती है वो ये कि जो मोटे हैं उन्हें वज़न कम करना चाहिए, खाना कैसा खाना चाहिए, लेकिन एक समस्या दूसरी तरफ रहती है, माँ बाप को बहुत चिंता रहती है, बच्चा तो बहुत पतला है, उसको आलू खिलाइए या कुछ और खिलाइए, कि ये कुछ भी खा ले पतला ही रहता है। बहुत से लोगों को चिंता इतनी होती है कि वो ये कहते हैं कि मतलब मैं करूं क्या। तो जो मोटा होना चाहते हैं क्या उनको होना चाहिए, पहली बात, और क्यों नहीं ये बात उनके मन में आनी चाहिए कि वो दुबले भी हैं, स्वस्थ हैं कि नहीं।
राइट। देखिए, ऐसे होता है कि जब हम बात करते हैं वेट तो उसके हाइट के हिसाब से देखा जाता है, तो इसीलिए बहुत इम्पोर्टेंट होता है वो ग्रोथ चार्ट। हर माँ बाप के पास जिनका बच्चे की एक ग्रोथ चार्ट फ्री में सब जगह पेपर मिलते हैं ग्रोथ के, वो प्लॉट करना चाहिए।
जी
अगर इनकी बच्चे का वज़न इनको कम लगता है लेकिन उसकी हाइट भी उस हिसाब से ठीक है तो मैं चिंता नहीं करूँगी। जो सिंपल बड़े बुजुर्गों ने बोला है कि एक्टिविटी अगर बच्चे की ज़्यादा है तो then fine. लेकिन दूसरी ओर हम बात करते हैं कि अगर सचमुच कमज़ोर है तो हम एसेस करते हैं कि वो चौबीस घंटे में क्या खा रहा है। तो मैं अधिकतर माओं को कहती हूँ कि एक डाइट डायरी, जिसको एक पेपर देके कहती हूँ हफ्ते में क्या खाता है, सुबह से रात आप लिखते रहिए। जो वो जब वो लिखती हैं तो मुझे एक आइडिया आता है कि एवरेज इस घर में ये बच्चा क्या खा रहा है, उस हिसाब से उसको फिर एक डाइट सजेशन देती हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल जब हम बात करते हैं, अभी तक हम सिर्फ सवाल उठाए कि खाएं, क्या मुद्दा उठता है, तो उसमें आपको हमने बताया कि होल ग्रेन्स हो, that means आपका वीट की आइटम हो गई, ओट्स हो गए, या जवार हो गया, या बाजरा हो गया, या चावल हो गया। Then second चीज़ उनको ध्यान रखना है कि मेरा बच्चा प्रोटीन ले रहा है, तो प्रोटीन मतलब क्या दाल खा रहा है, दाल नहीं खा रहा है तो फिश ले रहा है, चिकन ले रहा है, अंडा ले रहा है, या जो। तो मैं हमेशा माँ बाप को ये समझाने की कोशिश करती हूँ कि आपको जो ये पिरामिड है उसमें पूरे दिन का ध्यान रखना चाहिए। दिन में कम से कम दो या तीन फ्रूट्स मिनिमम उस बच्चे के अंदर जाना चाहिए। एक कटोरी डेढ़ कटोरी सब्जी, नहीं मेरा बच्चा सब्जी नहीं खाता है, ठीक है, तो सब्जी नहीं खाता है तो आप उसको कटलेट बना दें, फ्रीज़र में बना के रख दें प्लास्टिक में और रोज़ एक निकाल दें, या उसका सूप बना दें। जब आप दाल बना रही है तो उस सूप को यूज़ कर लें एज अ तड़का, या आप उसके, तो माँ बाप को भी थोड़ा चेंज होना पड़ेगा कि वो चीज़ सब्जी किस तरीके से उसे दी जाए। और आप फ्रिज के अंदर सैलाड्स को, जैसे खीरा हुआ, गाजर हुआ, मूली हुई, सेलरी हुई, काट के सिल्वर प्लास्टिक फॉइल को डाल के रखें।
हम्म
दही की बनी हुई डिप्स टेस्टी बनाएं, दही को बीट करके आप उसमें टेस्टी डिप्स बनाएं, लो फैट चीज़ लें। तो सर्विंग स्टाइल भी सीखना चाहिए। हमने बाहर से नूडल्स और बर्गर और पिज़्ज़ा सीख लिया, लेकिन क्या कितनी लोग इंडिया में बेकिंग जानती हैं, ग्रिल जानती हैं, बॉइल्ड फूड जानती हैं, तो जो अच्छी चीज़ है वो तो हम नहीं चाह रही हैं सीखे, वो हम चाहती हैं कि भाई वही तरीके से कढ़ाई में बनाएं, और
जी। जी हम्म जी।
जी।
तो दोनों तरफ से आपको।
आपने डिप की बात कही, मुझे श्रीखंड भी याद आ रहा था, वो भी बनाया जा सकता है, इतना अच्छा बनता है। डॉक्टर मारवा, एक बात यहाँ पर और आपसे समझना चाहेंगे, ये जो डॉक्टर नीलम मोहन बता रही हैं कि ग्रोथ चार्ट भी देखना है, लेकिन इसके बावजूद हमने देखा है कुछ लोगों को शायद या तो मेटाबॉलिज्म ऐसा होता है, कुछ लोग बहुत खाते हैं फिर भी दुबले रहते हैं, कुछ लोग कम खाते हैं फिर भी मोटे हो जाते हैं,
See, the weight depends on lot of things. पहली बात, उनके जेनेटिकली क्या है, क्या माँ बाप भी पतले दुबले ही हैं? Genetic play an important role in the weight.
तो उसकी वजह से होगा ये। अच्छा
हाँ, और यदि माँ बाप मोटे हैं तो बच्चे भी मोटे की तरफ ज़रूरी है जाएंगे।
अच्छा जी,
तो genes play an important role besides your nutrition and physical activity.
लेकिन न्यूट्रिशन का पूरा ध्यान रखना है।
तो न्यूट्रिशन का ध्यान रखना है, फिजिकल एक्टिविटी का ध्यान रखना है। जेनेटिक्स तो आप कंट्रोल कर नहीं सकते, जो आपको जीन्स मिली है वो तो आपको।
जी जी
जी।
और एक और इम्पॉर्टेंट बात बताऊंगी कि ये जो फाउंडेशन है ये बचपन में ही आएगी।
बताइए।
अगर आपके माँ बाप मोटे हैं तो अगर आप एक सही खाना बच्चे को पहले पाँच साल ज़िंदगी में सिखा देंगे तो आप बाकी के टाइम ऐश करें। अगर आप पहले पाँच साल उस पर मेहनत नहीं करें और जब वो पंद्रह साल और उसको बोले कि ये सब्जी खा, घिया खा, तुरई खा, टिंडा खा, नहीं, तो पहले मेहनत करिए, पहले फाउंडेशन अच्छा बनाइए, उसके बाद फिर आप कर सकते हैं। और जीन्स तो आप नहीं बदल सकते, लेकिन एनवायरनमेंट आप बदल सकते हैं, खाने की आदत और एक्टिविटी बदल सकते
जी,
जी।
बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर अलका, एक छोटी सी बात आपसे, ये ये जो बात vitamin D, omega three fatty acids को लेकर जो बात आ रही है, बात ये है कि ये मिलेगा कहाँ से, ये भी तो ज़रा समझ लें। अब विटामिन डी कहाँ से आएगा, हमारे खाने में हम क्या खा रहे हैं, ज़रा थोड़ी सी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पे ज़रा बात हो जाए कि कहाँ से आए।
माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में मैं स्टार्ट करना चाहूँगी, जैसे मैंने शुरू में बात करी थी, आयरन, कैल्शियम के ऊपर and omega three fatty acids and vitamin D, जैसे डॉक्टर मरवाहा ने बताया सनशाइन। आयरन जो रहेगा ये हरी पत्तेदार सब्जियां हैं, चिड़वा है, राजमा है, इन चीज़ों में। In addition to that egg yolk, liver जो नॉन वेज खाते हैं, calcium milk, milk products, green leafy vegetables, इनमें ज़्यादा पाया जाता है। Omega three fatty acids would be more so in walnuts, अखरोट का इस्तेमाल करें, फ्लैक्स सीड्स अपने खाने में इस्तेमाल करें, अलसी तो उसको आप पीस के बेशक दही में या किसी में भी लिया जा सकता है।
अलसी, अलसी, अच्छा
और जैसे डॉक्टर नीलम ने बताया, खाने में जैसे मैंने बोला था सात डिफरेंट फूड ग्रुप्स हैं। अनाज को आप हर मेजर मील में आपका होना चाहिए, ब्रेकफास्ट, लंच एंड डिनर में। सिमिलरली प्रोटीन स्रोत हर मील में होना चाहिए, बेशक दूध के रूप में या मीट, अंडा किसी के रूप में या दालों के रूप में। सिर्फ एक ही तरह का खाना, क्योंकि बच्चों को कई बार ये रहता है कि उनको सिर्फ एक ही सब्जी पसंद है तो वही देते रहते हैं। तो हमें वैरायटी डेफिनेटली लानी है और खुद अगर फॉलो करेंगे तो बच्चों को डेफिनेटली दे पाएंगे हम।
जी, तो आज हम बात कर रहे हैं Total Health में कि किस तरह से मिल सकता है सही पोषण, क्या खाना है, किस तरीके से खाना है। पोषण के बारे में ये चर्चा जारी रहेगी एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। आप देखते रहिए Total Health. ब्रेक के बाद Total Health में आपका स्वागत है। आज हम बता रहे हैं कि क्यों ज़रूरी है पोषण हमारे स्वास्थ्य के लिए और Total Health में फ़िलहाल समय है सेगमेंट हेल्थ पहेली का। एपिसोड पाँच आठ नौ का सवाल था कि इनमें से क्या कमर दर्द का कारण नहीं है। चार ऑप्शंस आपके पास थे। सही जवाब है ऑप्शन डी, दही, मूली या चावल खाने से नहीं होता है कमर दर्द। कौन बने हैं इस पहेली के लकी विजेता, ये जानने से पहले देख लेते हैं क्या सवाल है आज की हेल्थ पहेली में।
आज का सवाल है कि इनमें से किससे शरीर को पोषण मिलता है? ऑप्शन ए अनाज और दालें, ऑप्शन बी हरी सब्जियां और फल, ऑप्शन सी मांसाहारी भोजन या फिर ऑप्शन डी ये सभी। आप अपने जवाब हमें दो हफ्तों तक भेज सकते हैं। हमारा पता है Total Health, D D News, room number five zero five, tower B, Doordarshan Bhavan, Mandi House, Copernicus Marg, New Delhi one one zero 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 one या ईमेल कर सकते हैं total health D D news at Gmail dot com पर।
तो आप भी लिख भेजिए हमें इस पहेली का सही जवाब और शामिल हो जाइए हमारे हेल्थ क्विज कॉन्टेस्ट में। कौन बने हैं एपिसोड पाँच आठ नौ के लकी विनर, ये बताने के लिए हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं डॉक्टर नीलम से, जिनके सामने हमने रख दी हैं सारी करेक्ट एंट्रीज जो आप लोगों से हमें मिली हैं। डॉक्टर नीलम मोहन, ये सारी करेक्ट एंट्रीज आपके सामने हैं। आज के एक लकी विनर का नाम आप अनाउंस करें।
गौरी शंकर, गोरेगांव, मुंबई।
गौरीशंकर जी को बहुत बधाई। और अब हम शुरू करते हैं रैपिड फायर, यानी छोटे छोटे सवाल और छोटे छोटे जवाब। पहला सवाल डॉक्टर मारवा आपको, भोजन से शरीर को सिर्फ ऊर्जा यानी एनर्जी मिलती है और कुछ नहीं मिलता।
गलत।
डॉक्टर नीलम मोहन, छोटे बच्चों को पोषण की तभी ज़रूरत होती है जब उनके दांत आने लगते हैं, उससे पहले नहीं।
गलत।
डॉक्टर अलका, पोषण बचपन में ज़रूरी होता है क्योंकि तब शारीरिक विकास हो रहा होता है, बाद में नहीं।
गलत।
डॉक्टर मारवा, क्या मानसिक विकास और पोषण का कोई संबंध है?
ज़रूर है। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जो होते हैं वो मानसिक डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए अच्छे होते हैं।
विकास के लिए।
डॉक्टर नीलम, जो कम मात्रा में खाते हैं यानी जो थोड़ा थोड़ा खाते हैं, कुपोषण उन्हीं को होता है,
जी नहीं।
ज़्यादा खाने वालों को भी होता है।
जी।
डॉक्टर अलका, न्यूट्रिशनल वैल्यू लेने के लिए प्रोसेस्ड फूड एक अच्छा विकल्प हो सकता है।
गलत। जैसे मैंने कहा कि हमारे खाने में एडिक्वेट अमाउंट ऑफ फाइबर होना बहुत ज़रूरी है।
डॉक्टर मारवा, वो क्या लक्षण होंगे जिनसे ये पता चलेगा कि किसी बच्चे को सही पोषण नहीं मिल रहा है?
ये तो बहुत लंबा सवाल है, इसका जवाब एक में तो नहीं दे सकते, बट डिपेंडिंग ऑन कि उसके अंदर क्या कमी देखी गई है, उसके लक्षण यदि मिलते हैं तो वो हमको, जैसे आयोडीन की बात करते हैं, आयोडीन की कमी के कारण आपको मालूम है गॉइटर हो जाता है, बहुत सीवियर आयोडीन हो तो क्रेटिनिज्म होता है, ब्रेन डेवलपमेंट नहीं होती। यदि विटामिन डी लें, यदि उसकी कमी है तो आपको रिकेट्स हो जाते हैं बच्चों में, या ऑस्टियोमलेशिया एडल्ट्स में हो जाता है, या muscle weakness. So depending on किस चीज़ की कमी है उसका लक्षण देख के ही जवाब दे।
तो मैसेज ये इन्होंने दिया कि सिर्फ वेट और हाइट नहीं, वेट और हाइट तो एक ग्रॉस थिंग है।
राइट।
बिसाइड्स that एक फिजिशियन को दिखाना चाहिए जिससे कि एक पूरा बाल से लेके नाखून तक की चीज न्यूट्रिशन से ही रिलेटेड है।
हम्म डॉक्टर नीलम, अब आपका सवाल, बच्चा अगर मोटा है इसका मतलब वो स्वस्थ है?
बिल्कुल नहीं, मोटा है मतलब बिटवीन दुबला या मोटा, मैं दुबला पसंद करूंगी।
डॉक्टर अलका, जितना ज़्यादा खाएंगे पोषण उतना ही ज़्यादा मिलेगा।
गलत। आयु के लिए रिक्वायरमेंट के हिसाब से खाना चाहिए।
डॉक्टर मारवा, क्या पूरा पोषण भोजन से ही मिल सकता है?
It is not necessary. वैसे तो पूरा ज़्यादातर मात्रा में तो पूरा हो सकता है भोजन से, बट कई बार सप्लीमेंटेशन की ज़रूरत हो जाती है।
डॉक्टर नीलम, फल और मेवे कितने ज़रूरी हैं?
बहुत ज़रूरी है। जो मैंने आपको पिरामिड एक कहा, पिरामिड में सबसे जो ब्रॉड बेस है उसमें फ्रूट्स है। मेवा का मतलब ड्राई फ्रूट्स मैं समझ रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स में काजू थोड़ा सा कम because उसमें कोलेस्ट्रॉल बहुत हाई है, नट्स एंड सीड्स बेटर रहे।
जी बिल्कुल सही।
डॉक्टर अलका, विटामिन पिल्स या फिर सप्लीमेंट्स सभी को ले लेने चाहिए?
नहीं।
डॉक्टर मारवा, गर्भावस्था में महिलाओं को कौन से पोषक तत्वों की ज़्यादा ज़रूरत होती है?
देखिए, <clears throat> पूरा बैलेंस न्यूट्रिशन तो इम्पोर्टेंट होता ही है। जैसे मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में उनको carbohydrate, lipids and proteins in right मात्रा में ज़रूरी है। बट माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जो हमने देखा गया है कि हिंदुस्तान के अंदर विटामिन डी की और फॉलिक एसिड की और विटामिन ए की कमी गर्भ में ज़्यादा कमी देखी गई है, जिसके कारण जो बच्चा पैदा होता है उसके अंदर कई बार न्यूरल डिफेक्ट्स हो जाते हैं। और विटामिन डी डेफिशिएंसी के कारण कई बार बच्चे के अंदर मात्रा विटामिन डी की कम हो जाती है और उसको कई बार हाइपोकैल्सेमिक सीजर्स भी हो जाते हैं, जिसको हम कन्वल्शंस बोलते हैं। Iron and calcium is also
ji.
Calcium is also
important.
और आजकल सभी सेंटर्स में गवर्नमेंट के ज़रिए, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया, ये सब गोली भी मिलती है, आयरन फोलिक एसिड ये फ्री में
important.
जी
उपलब्ध है, जो जाके ये गोली का इस्तेमाल कर सकते हैं।
डॉक्टर नीलम, बच्चे अक्सर नाश्ता नहीं करते, क्या किया जाए?
अ, जैसे मैंने बताया कि रोल मॉडल की ज़रूरत है। रोल मॉडल एक आइडियल, बचपन में अगर आप गलत आ, उनके अंदर आदतें डालेंगे तो वो हमेशा उस तरीके रह जाएगी। आपको किस कितने टाइम में क्या यूज़ करना है। जैसे मैंने बताया, कभी आप फ्रूट कर लें, कभी आप मिल्क ले लें, कभी आप सीरियल दे दें, कभी जैसे इन्होंने बताया एक रोल बना के दे दें। तो कम टाइम में किस तरीके से आपको यूटिलाइज़ करना चाहिए, लेकिन खाली पेट बिल्कुल ना भेजें, चाहे वो दूध और अंडा खा के जाए या दूध टोस्ट खा के जाए या दूध आ, कुछ, बट ज़रूर प्लीज़ ब्रेकफास्ट दें।
डॉक्टर अलका, दिन में कितनी बार, कितना और कब कब खाएं और पानी कितना पिएं?
यूजुअली हम कहते हैं three major meals plus three minor meals, depend करता है age group to age group. Three major meals से मतलब है breakfast, lunch and dinner. Minor meal से मतलब इन बिटवीन स्नैक, जैसे मिड मॉर्निंग स्नैक, जैसे कुछ फ्रूट हुआ, शाम का अगर बच्चा है तो दूध हुआ, और रात को सोने से पहले अगर कोई बच्चा दूध या कुछ लेना चाहता है। इसके अलावा आपने पूछा पानी, पानी लगभग आठ से दस ग्लास का इस्तेमाल ज़रूर लेना चाहिए।
जी
जी, और ये आखिरी राउंड है। डॉक्टर मारवा, आप क्या संदेश देना चाहेंगे बच्चों से रिलेटेड, न्यूट्रिशन से रिलेटेड और अगर कुल मिलाकर स्वस्थ लोगों की बात की जाए?
There are two, three messages that I would like to give. One, as they've already mentioned, breakfast is very important because it improves your academic performance, your concentration improves यदि आप breakfast करके जाएंगे। दूसरा ये है कि जो right मात्रा में पोषण लेना है, जैसे प्रोटीन्स की कंटेंट ठीक होनी चाहिए, फैट्स की, कार्बोहाइड्रेट्स की, उसके साथ साथ जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। ये बिसाइड्स न्यूट्रिशन उनको ध्यान रखना है कि physical activity is very very important along with nutrition to maintain good sound health.
Ji doctor Neelam Mohan, आप क्या कहना चाहेंगी ख़ास तौर पर इस बात को भी ध्यान में रखते हुए कि बच्चे तो पसंद करते हैं स्वादिष्ट भोजन, तो बच्चों का स्वादिष्ट भोजन क्या पौष्टिक भी हो सकता है?
जी बिल्कुल, ये चीज़ें मैं कभी-कभी माओं को कहती हूँ कि आप एक कुकरी बुक लेके आ जाएं, या आजकल तो नेट सभी मदर्स को आता है, उसमें रेसिपी सीखें कि कैसे करें। तो जो ज़रूरी है कि उनको वैरायटी ऑफ फूड्स एक, second is variety of colour. आप ध्यान रखें कि कलर और फूड की तरीके रहें और अवॉइड करें प्रोसेस्ड फूड्स, ये जो पैकेट्स में बंद होते हैं, sausages, this type of foods avoid करें। कूल ड्रिंक्स एंड जूसेस जिसमें बहुत ज़्यादा शुगर है, कूल ड्रिंक्स are, हम उनको कहते हैं वेस्ट ऑफ कैलोरीज, बिल्कुल इनका इस्तेमाल बंद करें। Be a good role model, आप अच्छी तरीके से और बचपन में ही उन्हें खाने की शिक्षा दें, फर्स्ट फाइव इयर्स उन पे मेहनत करें, तो that is going to be fruitful for the entire country. तो मेरा यही मैसेज रहेगा कि avoid process food, be a good role model, breakfast को दें, ईटिंग हैबिट्स को कॉन्सेंट्रेट करें, एंड एक्टिविटी पे ज़रूर दें। बच्चा कुछ एग्जाम हो या कुछ एक्टिविटी करने के लिए ज़रूर भेजें शाम में, उससे उसका ब्रेन शार्पन होगा।
जी, और डॉक्टर अलका, आखिरी सवाल आपसे, संतुलित और पौष्टिक आहार क्या सिर्फ एक सपने जैसा है?
जी।
बिल्कुल नहीं। सबसे पहले तो सबको ये समझना चाहिए कि संतुलित या बैलेंस्ड जो डाइट है, it's not an expensive diet, it is a very simple day to day में हम इसको अपने खान पान में, अपने डे टू डे लाइफ में इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको फॉलो कर सकते हैं। और जैसे doctor Marwaha and doctor Neelam ने बताया, I would also like to re emphasize that variety, balance, physical activity, maintain your body weight, these are very very important. In addition to that, uh, अच्छी habits, good eating, healthy habits are a good foundation for good health. Be a role model, avoid uh, skipping of breakfast, and lastly but not the least, जो snacks है, healthy snacks, कोशिश करिए पेरेंट्स होम कुक्ड फूड पे थोड़ा सा ध्यान ज़्यादा करें एंड हेल्दी स्नैक्स पे ध्यान ज़्यादा करें और बच्चों को ये कहें कि जब भी वो स्नैक्स लेते हैं, they should do the reading of the snacks का उसके पीछे में न्यूट्रिटिव वैल्यू पढ़ें कि उसमें क्या क्या है, and avoid high salt, high fat and high sugary foods.
जी जी, बहुत धन्यवाद इस तमाम जानकारी के लिए, हमारे साथ इस डिस्कशन में शामिल होने के लिए। और जैसा हमारे विशेषज्ञ कह रहे हैं कि ज़रूरी है सही पोषण मिले, क्या खा रहे हैं ये जानें, ठीक से प्लान करें डाइट क्या है, और बच्चों को बचपन से ही अच्छा और पौष्टिक खाने की आदत डालें।
जी, और बिल्कुल सबसे बड़ी चीज़ यही है कि जानकारी होने के बाद उसका लाभ अवश्य उठाना चाहिए। और आज की बात से ये बात तो निकल कर सामने आई है कि घर में बड़ों को यानी माता पिता को अपनी जिम्मेदारी और ज़्यादा निभानी है भोजन को लेकर। वो ना मना करें किसी चीज़ के लिए, मुझे मुझे ये नहीं अच्छा लगता या वो अच्छा नहीं लगता, बल्कि बच्चों को भी उन्हें ये सिखाना है कि सब कुछ खाना है। अगले सप्ताह जब मैं और किरण लौटेंगे Total Health में तो हम बात करेंगे एक और महत्वपूर्ण विषय पर। तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।